अभी हम लोग Ramgarh जिला के पोना गांव, कौन सा पोना है, बड़की या छोटकी?
बड़की बड़की पोना।
बड़की पोना गांव में मौजूद मौजूद हैं। यहाँ पे हमारे बीच यहाँ के एक अच्छे किसान हैं Kiran Danish जी। तो इनसे जानते हैं कि यहाँ पे अपना जो धान लगा हुआ है कैसा हुआ है, जैसा इसके बारे में बताइएगा किरण जी।
मेरा नाम किरण कुमार हुआ, ग्राम पोस्ट बड़की पोना, जिला Ramgarh. ये BHUDHAV का धान हम लगाए हैं। ये देखिए बाल बहुत बढ़िया आया है पूरा, इसमें खखरी की मात्रा एक भी नहीं है। जो भी है छोटा बाल है थोड़ा सा, लेकिन पूरा एकदम भरपूर मतलब मात्रा में दाना, मतलब खखरी नहीं है। दाना बढ़िया है, वजनदार है और किसानों के लिए बहुत फ़ायदा होगा क्योंकि कम रेट का धान भी है और उपज बहुत बढ़िया है।
अभी इसमें टीलर की संख्या गिनती किए थे कि यानी कि एक पौधा में कितना बच्चा दिया, कितना गाँव गिनती किए थे आप?
आठ नौ दस हो ऐसे ही था।
आठ नौ दस। एक पौधा लगाने के बाद में आठ नौ दस टीलर है इसमें। और यहाँ पे दाना की संख्या भी गिनती किए थे, और दाना की संख्या कितना है?
दाना का संख्या कितना है?
एक बाली में एवरेजन ऑन एवरेज दो सौ।
ऑन एवरेज दो सौ है। दाना का लंबाई ज़्यादा है, यानी कि माने लंबा दाना में इसकी गिनती आएगा। चावल का क्वालिटी कैसा बनेगा, लोग पसंद करेंगे?
चावल का क्वालिटी बहुत अच्छा बहुत अच्छा बनेगा।
खाने के लिए फाइन दाना बनेगा ये।
खाने में अच्छा चावल बनेगा। और यदि इसका बाली का वजन किया जाए तो दूसरे के तुलना में इसका बाली का वजन कम आएगा या बेसी आएगा?
बाली वजन करने से ज़्यादा आएगा क्योंकि इसका मतलब खखरी का मात्रा नहीं है।
घना घना है, ज़्यादा है।
घना है और खखरी इसमें नहीं है।
हाँ।
इसके अलावा और क्या खासियत देखे इसमें?
इसके अलावा गिरता उड़ता नहीं है, मतलब अच्छा रहता है, खड़ा रहता है। दूसरा कंपनी का है कि धान ज़्यादा बारिश पड़ने पर गिर उड़ जाता है तो किसान को बहुत लॉस हो जाता है।
एक चीज़ और बताइएगा कि यहाँ धान के रोपाई के समय बारिश हुआ था क्या?
एक को बारिश नहीं हुआ था, सब पानी पटा के लगाए थे।
तो ये पानी पटा के रोपाई कितना दिन में रोपाई किए थे?
यही लगभग लगभग पैंतीस चालीस दिन, पैंतालीस दिन में ऐसे हुआ था।
ये पौधा जो है पैंतीस और चालीस दिन के बीच का रोपा हुआ है। इसमें उसके बावजूद इस खेत में दो सौ से ऊपर दाना है पर बाली। नंबर ऑफ टीलर जो है आठ से दस के बीच में है। किनारे पर तो ज़्यादा है लेकिन अंदर में आठ से दस के बीच में है। पिलाई यानी कि चेपनेस ग्रेन इसमें बहुत कम है। तो आपको कैसा लगता है कि आगे खेती ये करने के लायक है या नहीं, बदलने के वाला है?
नहीं चलेगा अभी तो ठीक है।
आगे चलेगा। चलिए धन्यवाद।